नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम शुरू करेंगे B.A. Part थर्ड के लिए बेलनाकार प्रक्षेप। इससे पहले मैंने जितने भी आपको वीडियोस बताए थे उसमें मैंने आपको शंक्वाकार प्रक्षेप करवाए थे। शंक्वाकार प्रक्षेप में आपके मैंने चार करवाए थे, साधारण शंक्वाकार प्रक्षेप, दो मानक अक्षांश शंक्वाकार प्रक्षेप तथा साथ ही साथ बहुशंकुक प्रक्षेप और आ, मैंने करवाया था आपको बोन्स प्रक्षेप। तो आज हम शुरू करेंगे बेलनाकार प्रक्षेप। हम इसमें ये कल्पना करते हैं कि जो कागज़ है वो बेलन की आकृति में ग्लोब के चारों तरफ लिपटा हुआ है। बेलनाकार प्रक्षेपों में भूमध्य रेखा सहित समस्त अक्षांश वृत्तों की लंबाई एक समान होती है। अतः भूमध्य रेखा की लंबाई को इसमें एक विशेष सूत्र के द्वारा दिखाया जाता है, दर्शाया जाता है। तो शंक्वाकार प्रक्षेप में तो आपने कल्पना करी थी कि शंकुआ, शंकु की आकृति में हम कागज़ को ग्लोब के ऊपर लपेटते हैं, इसलिए जो देशांतर आए थे उनकी तो कोणीय दूरियां आई थी, परंतु जो अक्षांश बने थे वो अर्धचंद्राकार बने थे, चापीय आकृतियां लिए हुए थे। इसमें जो बनेंगे अक्षांश वो भूमध्य रेखा की लंबाई के बराबर ही सभी अक्षांश बनेंगे। केवल क्या होगा इसमें कि जो लंबाई है उनकी, चाहे आपकी जीरो डिग्री हो चाहे नब्बे डिग्री हो, दोनों क्या होंगी, बराबर रहेंगी। जबकि होता क्या है कि साठ डिग्री पर आकर भूमध्य रेखा की लंबाई आधी रह जाती है, परंतु इस प्रक्षेप में भूमध्य रेखा की लंबाई टू पाई are ही आती है। तो भूमध्य रेखा की लंबाई को निकालने का सूत्र क्या है, टू पाई are है। इस सूत्र में पाई का अर्थ होता है बाईस बटा सात तथा आर का अर्थ होता है दी गई मापनी पर लघुकृत पृथ्वी के गोले का अर्धव्यास। इस सूत्र के द्वारा हमें भूमध्य रेखा की पूरी लंबाई पता चल जाती है। यदि दिए गए देशांतरों के मध्य भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात करनी है तो हमें, आप ध्यान से देखिएगा कि कौन सा सूत्र चाहिए, टू पाई are interval बटा तीन सौ साठ। तो टू पाई are interval बटा तीन सौ साठ, इससे क्या होता है आपके इसके द्वारा दूरी, अक्षांशों के बीच की दूरी, देशांतरों के बीच की दूरी निकल आती है। माना कि इन प्रक्षेपों में अक्षांश वृत्तों की लंबाई समान होती है, परंतु इनके बीच की दूरियां अलग-अलग होती हैं। बेलनाकार प्रक्षेपों की लंबाई टू पाई are के बराबर है, परंतु जीरो से लेके दस डिग्री, दस से लेके बीस डिग्री, बीस से लेके चालीस डिग्री, इनके बीच के अंतर में अलग-अलग बेलनाकार प्रक्षेपों में अंतर आता चला जाता है। तीसरी विशेषता क्या है कि बेलनाकार प्रक्षेपों में देशांतर रेखाएं बनाने के लिए दिए गए अंतराल पर भूमध्य रेखा को समान भागों में बांटना, बांटा जाता है। इस सूत्र में यदि देशांतरीय विस्तार के स्थान पर दिए गए अंतराल को लिख दिया जाए तो उस अंतराल पर दो संलग्न देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी हमें पता चल जाएगी। इस प्रकार ज्ञात की गई दूरी से प्रक्षेप में भूमध्य रेखा के समान भागों को विभाजित किया जा सकता है। अब इसमें आपके कोर्स में मुख्यतः एक तो सिंपल सिलेंड्रिकल प्रोजेक्शन है, दूसरा है आपके समदूरस्थ बेलनाकार प्रक्षेप, जिसको कि हम क्या कहते हैं, इक्वल एरिया सिलेंड्रिकल प्रोजेक्शन कहते हैं, इक्विडिस्टेंट। एक है बेलनाकार समक्षेत्र प्रक्षेप, जिसको कि हम इक्वल एरिया सिलेंड्रिकल प्रोजेक्शन बोलते हैं। नेक्स्ट है मर्केटर एक यथाकृतिक प्रक्षेप, और लास्ट में है गॉल का त्रिविम प्रक्षेप। इन प्रक्षेपों की रचना विधि को मैं बहुत साधारण तरीके से आपको बताने का प्रयास करूंगी। और सबसे पहले हम शुरू करते हैं यथार्थ अथवा संदर्श बेलनाकार प्रक्षेप। इस प्रक्षेप में होता क्या है स्टूडेंट्स, ग्लोब के केंद्र में प्रकाश की स्थिति मानकर कागज़ के बेलन को ग्लोब के रेखा जाल पर इस तरीके से लगाया जाता है कि कागज़ का ये बेलन ग्लोब को भूमध्य रेखा के साथ साथ स्पर्श करता है। ग्लोब के केंद्र में प्रकाश स्रोत की स्थिति मान लेने के कारण इस प्रक्षेप को हम नोमोनिक बेलनाकार प्रक्षेप भी कहते हैं। इसका मैंने जो आपको शुरू में डायग्राम दिखाया था उसी को ही मैं अब आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा कि मैंने इसमें अंतराल दे दिया पंद्रह डिग्री का और इसका जो आर एफ दिया वो दिया मैंने one is to three fifty million का। अब हमारे क्योंकि थर्ड ईयर में आपके कोर्स में क्या आलेखी विधि है, ग्राफिकल मेथड है, तो उससे ही मैं इस डायग्राम को आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, आर निकालना है। आर मतलब है आपका 635 मिलियन बटा 350 मिलियन। रेडियस इसमें आ गया आपका 1.8 सेंटीमीटर और भूमध्य रेखा की लंबाई होती है टू पाई are. तो टू पाई are में आपको क्या करना है, आपके आ गई 11.3 सेंटीमीटर। और दो संलग्न देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी होती है टू पाई are interval बटा तीन सौ साठ, तो ये आ गया आपका जीरो पॉइंट फोर सेवन। अब सबसे पहले आप इस डायग्राम को ध्यान से देखिएगा। इस डायग्राम के लिए हमने क्या किया, ओ को केंद्र मानकर 1.8 सेंटीमीटर अर्धव्यास से वृत्त का आधा भाग ए बी सी खींचा। ओ तथा बी बिंदुओं को मिलाते हुए आगे बढ़े तथा इस बढ़ी हुई सरल रेखा में 11.3 सेंटीमीटर अर्थात भूमध्य रेखा के बराबर बी डी दूरी काटी। बी बिंदु पर ई पी तथा डी बिंदु पर जी एच लंब रेखाएं खींची। ओ बी रेखा के जीरो ओ बिंदु पर ऊपर से नीचे को पाँच, पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री तथा साठ डिग्री के कोण बनाए और इनको खींचते हुए आगे बढ़ाया। यहाँ पर हमने इस पर बी लंब रेखा को क्रमशः आई जे के तथा ई बिंदुओं पर तथा ओ बी रेखा के नीचे की ओर बी एफ लंब रेखा को क्रमशः एल एम एन तथा एफ बिंदुओं पर काटा। इस तरीके से हमने इन रेखाओं को समानांतर रेखा खींचते हुए प्रक्षेप संबंधित अंशों के अक्षांश वृत्त होंगे। देशांतर रेखा बनाने के लिए बी डी भूमध्य रेखा पर 0.47 सेंटीमीटर अर्थात 15 डिग्री अंतराल की दूरी के अंतर पर 24 समान भागों में इसको विभाजित कर लिया और इससे जो लंब बने उन पर हमने रेखाएँ खींच दी। अब आप इस डायग्राम को ध्यान से देखिए कि इसमें हमने अक्षांश और देशांतरों का निर्धारण किस तरीके से किया है। अब हमें सब बाद में ये देखना है कि इस चित्र के बनने के बाद हम इसको पहचानेंगे कैसे कि साधारण बेलनाकार प्रक्षेप है। तो स्टूडेंट्स, इस प्रत्येक अक्षांश वृत्त सरल एवं समानांतर रेखा के रूप में भूमध्य रेखा के बराबर लंबाई वाला होता है। देशांतर रेखाएँ परस्पर समान लंबाई वाली सरल एवं समानांतर रेखाएँ होती हैं। प्रक्षेप में अक्षांश वृत्तों को देशांतर रेखाएँ समकोण पर काटती हैं। अक्षांश वृत्तों के बीच की दूरी भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर को बढ़ती है। भूमध्य रेखा को समान भागों में बांटकर देशांतर रेखाएँ खींची जाती हैं, अतः इनके मध्य की दूरी लगातार एक समान रहती है। तो निष्कर्ष हमने कैसे पहचाना? सबसे पहले आप पहचान लीजिएगा कि रेखा जाल बना हुआ है अक्षांशों और देशांतरों का, जिसमें सबसे बड़ी बात है कि सभी अक्षांश लंबाई दूरी के हैं और सभी देशांतर भी बराबर दूरी के हैं। इससे आप पर अक्षांशों के बीच में अंतराल क्या हो जाता है, परिवर्तित हो रहा है। ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है। प्रॉपर्टीज़ क्या है इसकी कि ग्लोब के केंद्र पर प्रकाश स्रोत स्थित होने के कारण बेलन की सतह पर, बेलन मीन्स सिलेंडर, जो कागज़ का सिलेंडर है, सिलेंडर की क्या परिभाषा होती है कि उसका आधार और दोनों आधार, उसका आधार और उसका शीर्ष दोनों का जो रेडियस होता है या डायामीटर होता है वो क्या कह रहता होता है, इसमें समान रहता है। तो बेलन के हमने इसमें कहा सिलेंडर की सतह पर ध्रुवों की छाया नहीं पड़ती, अतः इस प्रक्षेप में ध्रुवों को प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, क्योंकि रोशनी कहाँ से आ रही है, इसमें रोशनी केंद्र से आ रही है। दूसरा इसकी विशेषता यह है, प्रक्षेप में केवल भूमध्य रेखा पर ही मापनी शुद्ध होती है और मापनी में अशुद्धता की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर को बढ़ने लगती है।
इसका क्या यूज़ है स्टूडेंट्स? भूमध्य रेखा के अतिरिक्त अन्य सभी भागों में आकृति, क्षेत्रफल एवं दिशा अशुद्ध प्रदर्शित होने के कारण मानचित्र बनाने के लिए प्रक्षेप का उपयोग बहुत ज़्यादा लिमिटेड है। तो अब आपको इसको क्या करना है, अपनी फ़ाइल में बनाना है। फ़ाइल आपको B.A. Part थर्ड के हिसाब से लेनी है और डायग्राम नीट एंड क्लीन होंगे तभी आपको हम चेक इसको कर पाएंगे। तो इसको आप बहुत ध्यान से बनाइएगा और साथ ही साथ सबसे पहले आप कच्चा चित्र बनाइएगा पेंसिल के द्वारा और उस कच्चे चित्र को आप ब्लैक पेन से, पॉइंटेड ब्लैक पेन से आप उसको फाइनल कीजिएगा। आ, लिखने का इसमें एक फॉर्मेट होता है, वो अगले वीडियो में बताऊंगी कि किस तरीके से आप इनको नामांकित करें। तो ये सारी चीज़ें आप अपने कॉपी में ज़रूर बनाइएगा क्योंकि प्रैक्टिकल एक आपके पेपर के रूप में भी है। धन्यवाद।